एलो स्टुडेंट आज हम लोग क्लास 10 का चैप्टर प्यर ओफ लिनेर एक्विशन इन्टू वैरिबल एक्सरसाइज 3.5 का कुश्चिन नमबर आज हम लोग 1 का 3 और 4 बनाएंगे तो चलिए देखते हैं हम लोग को कुश्चिन नमबर 1 क्या करा है हम लोग को क्या करना है हम लोग को जो लिनेर पेर एक्विशन दिया है उसका हम लोग को देखना है कि वो यूनिक सॉलिशन है या नो सॉलिशन है या इन्फानिटली मेनी सॉलिशन अगर हम लोग का यूनिक स 3 क्या करते हैं हम लोग देखते हैं 3x सबसे परले चलिए मैं यहाँ पर 3 लिखके solution कर देता है solution ठीक है सबसे परले एक बार इसको मैं लिख देता हूँ 3x-5y equal to 20 equation number 1 मान लेते हैं फिर 6x-10y equal to 14 इसको equation number second मान लेता है अब हम लोग क्या करेंगे चलिए देखते हैं अब देखे हम लोग करेंगे इसको क्या करते हम लोग coefficient का क्या करते हैं हम लोग ratio का compare करते है a1 by a2 हम लोग का a1 कितना हो जाएगा equation first का x का coefficient कितना है 3 और a2 क्या हो जाएगा equation second का x का कोफिशेंट कितना है 6 इसी प्रकार से b1 by b2 क्या होगा हम लोगा b1 होगा हम लोगा equation 1 का y का कोफिशेंट मायनस 5 है और b2 क्या होगा equation second का y का कोफिशेंट कितना है minus 10 आप देखे c1 by c2 क्या होगा हम लोग का c1 हो जाएगा equation first का constant हो जाएगा 20 और equation 2 का constant ट्रम के हम लोग का 40 हम लोग नहीं किया क्या coefficient का ratio का हम लोग ratio को compare करें ठीक है चलिए आप cancel हो जाएगा 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, minus minus cancel 5 जा 5, 5 2 जा 10, 21 जा 20, 22 जा 40 ठीक है तो हम लोग कहा देखिए 3 ने equal आया 1 by sorry A1 by A2, 1 by 2 है ठीक है B2, B1 by 2 और C1 by C2, B1 by 2 है तो हम लोग को क्या होगा A1 by A2 equal होगा B1 by B2 equal होगा और C1 by CT होगा इस condition में हम लोग क्या होता है coincident line होता है मतलब जब हम लोग इसको graph में अगर आप देखा जाए graph में draw की जाएगा तो हम लोग को लाइन होगा वो क्या होगा overlapping मतलब कोई एक line है उसी के उपर दूसर line भी C के उपर होगा ठीक है चलिए हाप लिख देते हम लोग क्या करेंगे हाप coincident line लिख देता हूँ ताकि आपको समझने भी समझने में असानी हो coincident line ठीक है तो हम लोग यहाप लिख देंगे the equation has infinitely तब क्या होगा इसका infinitely many solution होगा इसका infinitely infinitely solution होगा ठीक है आप लोग इसका ऑर infinitely solution होगा ताम लोग इसको यहीं पे छोड़ दें क्योंकि हम लोग को क्या बोला था कोशन में आगर यूनिक solution होता है तब हम लोग को किस से solve करना था cross multiplication method से solve करना था तो हम लोग का तीसरा number का answer यही हो जाएगा आप से लिए हम लोग को question number इसी first का 4 देखेंगे तो first का 4 क्या चलिए एक बड़ा में लिख देता हूँ यहाँ पर आपके लिए x-3y-7 equal to 0 equation number 1 दे देते इसको और 3x-3y-15 equal to 0 इसको equation number 2 दे देते आप हम लोग इसको क्या करेंगे आप हम लोग इसको फिर से वही करेंगे इसका coefficient के ratio को compare करेंगे a1 by a2 मैंने बता दे ए1 किसको बलते ए2 किसको बलते इसमें सीधे पूट करेंगे वह x का coefficient कितना होगा 1 और x2 क्या है sorry a2 क्या है x का coefficient second equation का 3 जली फिर b1 by b2 कैसे निकालें coefficient कितना है minus y3 इसका coefficient कितना है जो होजाएग हम लोग का minus 3 फिर क्या होजाएग हम लोग का c1 by c2 क्या होजाएगा minus 7 by minus 15 ठीक है minus minus cancel होगे 7 by 15 देखे हम लोग का इसमें क्या हो रहा है a1 by a2 नॉट इक्वल टू हो रहा है b1 by b2 के ठीक है यह 1 by 3 और यह कितना आ रहा है 1 हम लोग यहापर लिखे देंगे a1 by a2 not equal to b1 by b2 तब इस केस में हम लोग क्या होता है इन्टर्सक्टिंग लाइण होता है ठीक क्या है इस्टा करेंगा तो लोगों क्या होता है उससे फोल खरेंगेद सोलव करेंगे नियुक सौलुकलों करें MA1 resilience मैं अपके यहाद यहां पे लीग दीए एक बार मिला लगते हैं x-3y-7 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 equal to 0 फिर क्या 3x-3y-15 3x-3y-15 equal to 0 तो क्या चलिए वह ही है आप हम लोग क्या करेंगे श्रूड चलिए देखते है इसको थोड़ा हम लोग क्या करते है थोड़ा आरेंज कर लेते हैं मतले और मटईस्फिटीन को भी equal to को धर बेज़ेते हैं तो x-3 y-7 manière-7 नमबर 3 इससी प्रकार से इसको भी करेंगे तो क्या होजएगा मानस 15 इक्वल्टू के दर जाएगा तो पॉलस 15 इसको एक्विशन नमबर 4 गोल देते हैं आप क्या करें चेली देखते हैं हम लोग इसको क्या करेंगे हम लोग फिर से वही मैथड से सॉल्फ करेंगे यही एक्विशन से काम चल जाएगा इसको करने कोई ज़र रहा है नहीं है तो बाई क्रोस मल्टिप्लिकेशन मैथड हम लोग फॉर्मूला मैंने आप लोग को बताया था चली क्या होता है एक्स अपॉन में क्या होता है हम लोग का बी वन से टू माइनस बी टू सी वन equal to क्या हो जाएगा हम लोग का y upon में क्या हो जाएगा c1 a2 minus c2 a1 equal to constant term के लिए हम लोग का क्या हो जाता 1 हो जाता उपर में a1 b2 minus a2 b1 ठीक है आप चलिए हम लोग पूट कर देंगे x ठीक है हम लोग का b1 क्या हो जाएगा देखिए मैंने आपको बता है था हम लोग का a1 b1 a1 b1 c1 फिर a2 b2 c2 क्या होता है ठीक है चलिए हम लोग का क्या होगा देखिए x b1 c2 ठीक है b1 c2 b1 क्या हो जाएगा हम लोग का 3 ठीक है minus 3 हो जाएगा और c2 क्या हो जाएगा हम लोग का 15 हो जाएगा, multiply कर दें किया हो जाएगा, minus 3 और minus 15 कितना हो जाएगा, minus minus तो plus हो जाएगा, 15 को 3 से multiply करेंगे तो 45 हो जाएगा, minus b2 c1, ठीके, b2 क्या हो जाएगा, b2, b2 हो जाएगा, minus 3, ठीके, b2 क्या हो जाएगा, minus 3 और c1 क्या हो जाएगा, minus 7, multiply कर देंगा, minus minus plus हो जाएगा अब देखी है हाँ है य बराबर किया आजाएगा हम लोग का c1 c1 क्या हम लोगा का हो जाएगा 7 और a2 कितना हो जाएगा 3 तो संसस् bald approximately के ना गजाएगा के यहां फिर यह फोर्मुला का माँनस लागी गा under लोंकर फिर्टेड्टों का झेला। 15 हो जाएगा सी तुक्या मानेस 15 और यहां पे x कोफिसेंट कितना है 1 है तो –15 को 1 से multiply करें कितना हाजएगा –15 घिक है एक्वल टू 1 फिर क्या हाजएगा a1, b2 a1 कितना है x कोफिसेंट कितना 1 और b2 कितना है b2 हाजएगा हम लोगा –3 cross multiply करें कितना हाजएगा –3 formula का –3 तो अको बोन nggak A2 to bevy・ when innovative لे wow कि असको मॉणिप्ला करीए ठीक है या तो आiminित like शेवा डिया यहां से मॉणिप्लाइ करीए ठीक है पहले इसको मुणिप्लाइ करी यहां इधीर यह डिल दिजे फिर फिर इसको इसने करती लिए फिर देगे फिर पर वाई के दिक ऐसके सोल्व करें घरा से इसको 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 इससे मौल्टिप्लिय करें नहीं को मॊंटिप्लाय करें दोनों को मुल्टिप्लाय करें प्र चलिए हम नों इसको solve कर देंगे तो x पराबर क्या जाएगा देखिए x पराबर नहीं x अपॉन कितना जाएगा यहाँ पर 4 to 24 equal to यहाँ पर कितना है y minus 21 minus minus क्या जाएगा प्लस 15 और यहाँ पर equal to क्या जाएगा 1 minus 3 minus minus plus 90 के अब चलिए इसको फिर से थोड़ा solve करते हैं एक्स अपॉन 24 equal to क्या जाएगा y minus minus plus minus करेंगे 21 में 15 मैंस करेंगे तो कितना जाएगा 6 बचेगा ठीक है लेकिन मैंस 10 लेगा क्योंकि 21 बड़ा है उसके पहले minus sign और यहाँ पर कितना जाएगा 6 कि कितना जाएगा 6 बचेगा minus plus minus 9 में से 3 minus करेंगे 6 बचेगा 9 बड़ा है 9 के पहले plus sign इसलिए plus sign रहीगा आप चलिए हम लोग क्या करेंगे x by 24 equal to 1 by 6 क्योंकि सारा equal है ना तिनों देखे बीच में equal to का sign है तो क्या होगा सारा equal होगा यह सिके equal होगा यह सिके equal होगा हम यह दोने इकवल कर दिये खिंक के compare करेंगे इसका हम लोग solve कर देखें क्या करेंगे cross multiply करेंगे 24 को 1 से और x को 6 से ठीक है cross multiply कर देते है cross multiply कितना जाएगा 6x equal to the 24 x बराबर कितना हैगा 24 by 6 cancel हो जाएगा 6 बराबर कितना है गया 4 ठीक है अब चलिए दूसरा ही पर निकाल देते हैं हम लोग क्या हो जाएगा y by minus 6 equal to 1 by minus 6 आब क्या करेंगे हम लोग cross multiply कर देंगे इसमें भी ठीक है 6y equal to minus 6 y बराबर किया जाएगा minus 6 by 6 cancel हो जाएगा 6 1 जा 6 6 1 जा 6 y का value कितना आगया minus 1 y का value कितना आगया minus 1 cancel हो के ठीक है अब लोग का हो जाएगा answer जाए x का value आगया 4 और y का value आगया minus 1 तो student video पासंद है तो like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए thank you